जैश्रे किष्णा बच्चों आज आप पढ़ रहे हैं आपकी हिंदी की किताब से पाट नो सदाचार इसमें आपको ये देखो कितना अच्छा ये लड़का है कि ये जो व्रद्द जन है जो बुजुर्ग है उनके पैर चूरा है तो इस तरीके से जब हम किसी की सेवा करते ह हैं या हम किसी की मदद करते हैं तो वो व्यक्ति जो हमेशा सच का व्यवार करता है सच बोलता है वो कैसा होता है सदाचारी तो सदाचारी बनने के लिए हमको इमानदार होना आवशक है जो व्यक्ति अपने प्रति इमानदार होता है वो सब के प्रति इमानदारी बरतता है चाहे सेवा की बात हो या करतवी की धन की बात हो या कमाई की लेने की बात हो या देने की सब में उसका वेवार कैसा रहता है इमांदारी पूण रहता है। और जो इमानदार वैक्ती होता है वो गरीब होते वे भी धनी होता है क्योंकि उसके पास कौन सा धन है इमानदारी का और उसके कारे से उसको सब सम्मान देते हैं और उसको आनंद मिलता है। बेइमान व्यक्ति धनी तो हो सकता है परन्तु वह सम्मान और आनंद प्राप्त नहीं कर सकता जो व्यक्ति बेइमान होता है वो बेइमान व्यक्ति धनी हो सकता है मतलब उसके पास खूब पैसा हो सकता है परन्तु वह सम्मान और आनंद प्राप्त नहीं कर सकता जो व्यक्ति सदाचारी होता है वह अनुशाशित एं संयमी भी होता है जिस वैक्ति के अंदर सदाचार के गुण होते हैं वह अनुशाशित यानि उसके अंदर कौन सी बात होती है अनुशाशन की भावना होती है संयम की बात होती है उसके अंदर और इन गुणों को उसके बोलचाल कारी व्यवार, खान पान और रहन सेन आदी में देखा जा सकता है। जो व्यक्ति सदाचारी होता है, उसके अंदर अनुशाशन के गुन होते हैं, वो सयम होता है, उसकी बोलचाल की बाशा हो, उसका व्यवार हो, या उसका खान पान है, इन सब में हम वो बात देख सकते हैं। वो स्वेम अनुशाशित रहकर अच्छे व्यवार का परीचय देता है वो जो सदाचारी व्यक्ति होता है वो कैसा होता है अनुशाशित वो अनुशाशन में रहकर अपने अच्छे व्यवार का परीचय देता है जो व्यक्ति अनुशाशन में रहेगा उसके अंदर अच्छे व् और जो गलत व्यक्ति होता है, बहिमान व्यक्ति होता है, उसकी बोल चाल, उसका वेवार, उसका खानपान, उसको भी देखकर हम समझ सकते हैं कि यह व्यक्ति सही नहीं है, यह व्यक्ति बहिमान है, सत्य बोलना एक प्रकार की अखंड तपस्या है, सत्य बोलना यानि सच बोल एक प्रकार की अखंड तपस्या है, सच बोलना एक प्रकार की अखंड तपस्या है, तपस्या का मतलब क्या हुआ, तपस्या का मतलब कि यह एक बहुत परिश्रम का काम है, सच बोलना, क्योंकि जूट बहुत आसानी से कोई भी खड़े खड़े बोल देता है, लेकिन सच बोल लगता है लेकिन सच हमीशा सच होता है इसलिए सच बोलना एक प्रकार कि अखंड तपस्या है अखंड जिसको खंडित नहीं कर सकते अखंड है जिसको हम उसके खंड नहीं कर सकते उसके टुकडे नहीं कर सकते वो एक ऐसी तपस्या है जूट बोलना अच्छा नहीं माना जाता जूट बोलने को हम अच्छा नहीं मानते हैं जो वैक्ति रिदे से सत्य बोलने का वरत लेता है वह सदाचारी होता है जो वैक्ति अपने हिदे से, अपने मन से सच बोलने का वरत लेता है वह सदाचारी होता है क्योंकि जो व्यक्ति जूट बोलता है बैमानी करता है वो व्यक्ति कभी भी सदाचारी नहीं हो सकता क्योंकि सदाचारी व्यक्ति कैसा होगा जो हमेशा सत्य बोलेगा ऐसा व्यक्ति मरते दम तक सत्य बोलने का पालन करता है जो सदाचारी व्यक्ति होते हैं वो सत्य बोलते हैं और सत्य बोलने वाले व्यक्ति मरते दम तक यानि जब उनकी मृत्यों आती है तब तक वो सत्य बोलने का पालन करते हैं हमेशा सत्य ही बोलते हैं कभी जूट का सहारा नहीं लेते सदाचारी व्यक्ति जहां भी जाता है प्रसन्न रहता है सदाचारी व्यक्ति जो होता है वो जहां भी जाएगा कैसा रहेगा प्रसन्न रहेगा हमेसा खुश रहता है और अपने संपर्क में आने वाले को भी प्रसन्नता देता है और उनके संपर्क में जो भी व्याग्ति आते हैं उनको वो खुशी देता है, देखो जिसके अंदर खुशी होगी, तो उसके वेवार में भी खुशी जलकेगी, और दूसरों को भी खुश रखेगा, लेकिन जो खुदी खुश नहीं है, खुदी प्रसण नहीं है, तो वो द सद गुण तता सद व्यवार का बंडार होता है वह जूटी प्रशंसा से प्रभावित नहीं होता है और वह निर्बय होता है जो सदाचारी व्यक्ति होता है उसके पास सद गुण यानि अच्छे गुण और सद व्यवार यानि अच्छा व्यवार का बंडार होता है वह व्यक्ति बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और हम उसकी बहुत तारिफों के पुल बांदें, आप तो बहुत अच्छे हैं, आप ऐसे हैं, आप वैसे हैं, तो अगर हम जूटी प्रशन सा कर भी देंगे, तो अगर वो सदाचारी व्यक्ति है, तो वो इस बात से प्रभावित नहीं होगा, वो निर्भय होता है, वो कैसा होता है, निर्भय, निर्भय का मतलब जिससे कोई भी भय नहीं होता, जिससे कोई भी भय नहीं होता, जिससे कोई भी भय नहीं होता है, तो सदाचारी व्यक्ति कैसा होता है, हमेशा निर्भय होता है, उसे कोई भी भय नहीं होत वो अपने संपर्क में आने वाले दूसरे लोगों को भी खुशी देता है उसके अंदर खुब अच्छे व्यवार होते हैं वो अच्छे व्यवार का बंडार होता है वो जूटी प्रसंसल से प्रभावित नहीं होता और वह निर्भय होता है